साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज के साखी का विषय है बांझ। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, आधी रात का समय था। रोज की तरह एक बुजुर्ग शराब के नशे में अपने घर की तरफ जाने वाली गली से झूमता हुआ जा रहा था। रास्ते में खंबे की लाइट जल रही थी। उस खंबे के ठीक नीचे एक पंद्रह से सोलह साल की लड़की पुराने फटे कपड़ों में डरी सहमी से अपने आंसू पोंछते हुए खड़ी थी। जैसे ही उस बुजुर्ग की नज़र उस लड़की पर पड़ी, वो रुक सा गया। लड़की शायद उजाले की चाह में लाइट के खंबे से लगभग एकदम चिपकी हुई सी थी। वह बुजुर्ग लड़की के पास गया और उससे लड़खड़ाती हुई जबान से पूछा, तेरा नाम क्या है? तू कौन है और इतनी रात को तू यहाँ क्या कर रही है? लड़की चुपचाप डरी सहमी नज़रों से दूर किसी को देखे जा रही थी। जब बुजुर्ग ने उस तरफ देखा जहाँ लड़की देख रही थी, तो वहाँ चार लड़के उस लड़की को घूर रहे थे। उनमें से एक उस बुजुर्ग को जानता था, तो लड़का उस बुजुर्ग को देखकर झेप गया और अपने साथियों के साथ वहाँ से चला गया। लड़की उस शराब के नशे में बुजुर्ग से भी सशंकित थी, फिर भी हिम्मत करके कहने लगी, मेरा नाम रमा है, मैं अनाथ आश्रम से भाग आई हूँ। वो लोग मुझे आज रात के लिए कहीं भेजने वाले थे। दबी जुबान से बड़ी मुश्किल से वो लड़की ये कह पाई। बुजुर्ग ने कहा, क्या बात कर रही है, तू अब कहाँ जाएगी? लड़की कहने लगी, नहीं मालूम। बुजुर्ग कहने लगा, मेरे घर चलेगी? लड़की मन ही मन सोच रही थी कि ये बुजुर्ग शराब के नशे में है और आधी रात का समय है और ऊपर से ये शरीफ भी नहीं लग रहा। और भी कई सवाल लड़की के मन में आ रहे थे। बुजुर्ग ने कहा, अब आखिरी बार पूछ रहा हूँ, मेरे घर चलेगी हमेशा के लिए? बदनसीबी को अपना मुकद्दर मान बैठी गहरे घुप अंधेरे से घबराई हुई सब कुछ भगवान के भरोसे छोड़कर लड़की ने दबी हुई सी जुबान से कहा, जी हाँ। उस बुजुर्ग ने झट से लड़की का हाथ कसकर पकड़ा और तेज कदमों से लगभग उसे घसीटते हुए अपने घर की तरफ बढ़ चला। वो नशे में इतना धुत था कि अच्छे से चल भी नहीं पा रहा था। किसी तरह से लड़खड़ाता हुआ वो अपनी मिट्टी से बने हुए कच्चे घर तक पहुंचा और दरवाजे की कुंडी खटखटाई। थोड़ी ही देर में उसकी पत्नी ने दरवाज़ा खोला। पत्नी पति को कुछ बोल पाती उससे पहले ही बुजुर्ग ने कहा, ये लो संभालो इसको, बेटी लेकर आया हूँ हमारे लिए। अब तुम बांझ नहीं कहलाओगी, आज से हम दोनों भी औलाद वाले हो गए। पत्नी की आंखों में खुशी के आंसू बहने लगे और उसने अपनी बेटी को, उस लड़की को गले से लगा लिया। साध संगत जी, रेखा के घर में सौतन आई तो रेखा का लहू पानी हो गया। रेखा बांझ थी। रेखा के पति प्रशांत को बच्चे की इतनी लालसा नहीं थी जितनी कि रेखा के सास ससुर को थी। रेखा के इलाज में कोई कमी ना रह गई थी, पर रेखा की कोख बंजर धरती बन गई थी जिसमें से कीकर भी ना उगे। रेखा को बच्चों से बड़ा लगाव था।
मातृत्व उसमें कूट कूट कर भरा हुआ था। मोहल्ले के जिस बच्चे को वो गोद में ले लेती, वो उसी के गुण गाने लग जाता था। जब सास ससुर के धार लगे विषैले बाणों के जख्म नासूर बन गए तो रेखा ने ही अपने पति को दूसरी शादी करने के लिए राज़ी किया। लेकिन रेखा की सौतन लता के घर में आने के दिन से ही रेखा गुमसुम हो गई और गुमसुम भी ऐसी हुई कि मानो उसकी मुंह में जीभ ही ना हो। लता से तो उसे बोलना ही नहीं था, उसने पति से भी बात करना छोड़ दिया। उसे लगता कि उसका इकलौता अवलंब ही नियति ने छीन लिया। उसे लगने लगा कि अब वो बेसहारा हो गई। अब रेखा सबके लिए खाना बनाती, कपड़े धोती, घर के सारे काम खुद करती और लता को किसी काम को हाथ भी ना लगाने देती, पर चुप रहती थी। घर के सभी लोग, यहाँ तक कि लता भी रेखा को देखकर कुढ़ती रहती, पर वो तो रेखा अपने आप में सिमट गई थी। एक साल बीत गया। लता के घर अब संतान का जन्म होने वाला था और आज उसकी गोद भराई की रस्म थी, तो घर में बहुत बड़ा समारोह था। सभी नाते रिश्तेदार, परिवार, मित्र, पड़ोसी आ चुके थे। नाच गाना चल रहा था और अब सब महिलाएं फल, उपहार और मिष्ठान लेकर अजन्मे हुए बच्चे को आशीष देने सादे कपड़ों में बैठी हुई लता को घेर कर बैठ चुकी थी। जैसे ही रस्में शुरू हुई और पंडित जी ने मंत्र पढ़ने शुरू किए, लता उठी और वो अंदर चली गई। सब हैरान हो गई, अवाक। कुछ ही पलों में लता बाहर आई तो शगुन के जोड़े में सजी धजी रेखा का हाथ उसके हाथ में था। वो आगे बढ़ी और अपने आसन पर रेखा को बिठाकर उसकी बगल में बैठ गई। रेखा भी हैरान थी और बाकी के लोग भी हैरान थे। रेखा ने उठना चाहा तो लता ने रेखा का हाथ पकड़ लिया। रेखा को लता कहने लगी, दीदी मैं आपको कोई सुख तो ना दे सकी, आकर आपके हक को भी मैंने साझा कर लिया। यही तो इकलौता सुख था जो मैं आपको दे सकती थी, तो आज आपने ये कैसे सोचा ये सुख मेरा है? इस सुख पर आपका हक सबसे पहला और सबसे ज़्यादा है। मैं तो सिर्फ जननी बनूंगी, माँ तो आप बनेंगी, तो फिर गोद भराई मेरी क्यों हो? समारोह शुरू हुआ। रेखा की गोद मिष्ठान और उपहारों से और आंसुओं से भरी हुई थी। इन आंसुओं से ना सिर्फ उनके मन का वहम धुल गया था, बल्कि उसे उसके शब्द भी लौटा दिए गए थे। साध संगत जी, दरवाजे पर आवाज़ सुनकर जैसे ही सुबह सुबह आकाश ने दरवाज़ा खोला तो सामने एक पुराना सा ब्रीफ केस लिए गांव के मास्टर जी और उनकी बीमार पत्नी खड़ी थी। मास्टर जी ने चेहरे के हाव भाव से पता लगा लिया था कि उन्हें सामने देखकर आकाश को जरा भी खुशी नहीं हुई। ज़बरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट लाने की कोशिश करते हुए बोला, अरे सर आप आप दोनों बिना कुछ बताए अचानक से चले आए, अंदर आइए। मास्टर साहब ब्रीफ केस उठाए हुए अंदर आते हुए बोले, हाँ बेटा, अचानक से ही आना पड़ा। मेरी पत्नी बीमार है, पिछले कुछ दिनों से इसका बुखार उतर नहीं रहा, काफ़ी कमज़ोर भी हो गई है। गांव के डॉक्टर ने ही शहर में अच्छी जगह दिखाने की सलाह दी। अगर तुम आज ऑफिस से छुट्टी लेकर ज़रा वहाँ नंबर लगवाने में मदद कर सको तो आकाश कहने लगा, नहीं नहीं, छुट्टी तो ऑफिस से नहीं मिलेगी। बात काटते हुए आकाश बोला। थोड़ी देर में आकाश की पत्नी ने भी अनमने ढंग से दो कप चाय और कुछ बिस्किट उन दोनों बुजुर्गों के सामने मेज पर रख दी। एक बच्ची जिसका नाम था चांदनी, वो सोकर उठी तो मास्टर जी और उनकी पत्नी को देखकर खुशी से चहकते हुए दादू दादी बोलकर उनसे लिपट गई। दरअसल छः महीने पहले जब आकाश एक सप्ताह के लिए गांव गया था तो आकाश की बेटी चांदनी ज़्यादातर मास्टर जी के घर पर ही खेला करती थी। मास्टर जी निसंतान थे और उनका छोटा सा घर आकाश के गांव वाले घर से बिल्कुल सटा था। बूढ़े मास्टर साहब खूब चांदनी के साथ खेलते और मास्टरनी साहिबा बूढ़ी होने के बावजूद दिन भर कुछ ना कुछ बनाकर चांदनी को खिलाती थी। बच्चे के साथ वो दोनों भी बच्चे बन गए थे। गांव से शहर लौटते समय चांदनी खूब रोई। उसके अपने दादा दादी तो थे नहीं, मास्टर जी और मास्टरनी जी में ही चांदनी अपने दादा दादी देखती थी। जाते वक्त आकाश ने घर का पता देते हुए कहा था, कभी भी शहर में आए तो हमारे घर ज़रूर आइएगा, बहुत अच्छा लगेगा। दोनों बुजुर्गों की आंखों से चांदनी को जाता देख आंसू फिर गिर रहे थे और वो आशीर्वाद भी दे रहे थे। कुल्ला करने जैसे ही मास्टर जी बेसिन के पास आए तो उन्हें आकाश की पत्नी की आवाज़ सुनाई दी, जो कह रही थी, क्या ज़रूरत थी इनको अपना पता देने की, दोपहर को मेरी सहेलियां आएंगी तो उन्हें क्या जवाब दूंगी, और अपनी बच्ची चांदनी को अंदर ले आओ, कहीं बीमार मास्टरनी की गोद में जाकर बीमार ना हो जाए। आकाश ने कहा, मुझे क्या पता था ये सच में आ जाएंगे, रुको इन्हें किसी तरह से यहाँ से भेजता हूँ। दोनों यात्रा से बुजुर्ग थके हारे और भूखे प्यासे आए थे तो उन्होंने सोचा था बड़े प्यार से आकाश के घर चलकर सब आराम से नाश्ता करेंगे। इसी वजह से बुजुर्ग दंपत्ति ने कुछ खाया भी नहीं था। चुपचाप वो बुजुर्ग जाकर अपनी पत्नी के पास बैठ गए। तभी अपनी माँ की तेज आवाज़ सुनते हुए डरती हुई वो बच्ची चांदनी अपने कमरे में चली गई। थोड़ी देर के बाद जैसे ही आकाश आंगन में उनसे मिलने आया तो देखा चाय बिस्किट वैसे ही पड़े थे और वो दोनों बुजुर्ग जा चुके थे। पहली बार दिल्ली शहर आए दोनों बुजुर्ग किसी तरह से टैक्सी से बड़े से अस्पताल में पहुँचे और भीड़ के बीच में थोड़ी देर आराम करने एक जगह ज़मीन पर बैठ गए। तभी उनके पास एक काला सा आदमी आया और उनके गांव का नाम बताते हुए पूछने लगा, आप मास्टर जी और मास्टरनी है ना? मुझे नहीं पहचाना, मैं रामू हूँ, आपने मुझे पढ़ाया था। मास्टर जी को याद आया कि हाँ, ये रामू तो राम प्रसाद का बेटा है, जो राम प्रसाद नालियाँ साफ करने का काम करता था और रामू को अनुसूचित जाति होने के कारण स्कूल में आने पर गांव वालों को ऐतराज़ था, इसलिए मास्टर साहब शाम में एक घंटा रामू को पढ़ाते थे। और रामू ने इसके बाद मास्टर जी को कहा कि मैं इस अस्पताल में चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी हूँ, साफ सफाई से लेकर पोस्टमार्टम रूम तक सारी जिम्मेदारी मेरी है। फिर रामू ने तुरंत ही मास्टर जी का ब्रीफ के सर पर उठाकर अपने एक रूम वाले छोटे से क्वार्टर में वो उन दोनों को ले गया।
रास्ते में अपने साथ काम करने वाले लोगों को खुशी खुशी बता रहा था, ये मेरे रिश्तेदार आए हैं, इन्हें अभी घर पहुंचा कर आता हूँ। घर पहुंचते ही रामू ने पत्नी को सारी बात बताई तो पत्नी ने भी खुशी खुशी तुरंत दोनों के पांव छुए। फिर सभी ने मिलकर नाश्ता किया। फिर रामू की छोटी सी बेटी उन दोनों के साथ खेलने लगी। रामू ने कहा, आप लोग आराम करें, आज मैं जो कुछ भी हूँ आपकी बदौलत हूँ मास्टर जी। फिर रामू अस्पताल में नंबर लगा आया। रामू की माँ नहीं थी बचपन से ही। मास्टरनी साहब का नंबर आते ही रामू हाथ जोड़कर डॉक्टर से बोला, जरा अच्छे से इलाज करना डॉक्टर साहब, ये मेरी बूढ़ी माँ है। सुनकर बूढ़ी माँ ने आशीर्वाद की झड़ियाँ लगाते हुए अपने कांपते हुए हाथ रामू के सर पर रख दिए। वो बांझ औरत आज सचमुच माँ बन गई थी। आज उसे बेटा मिल गया था और उस बिन माँ के रामू को भी माँ मिल गई थी। साध संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार।